नमस्ते प्यारे बच्चों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारी कहानी लेके आया हूँ और हमारी कहानी का नाम है गली है या चिड़ियाघर। ये कहानी लिखी है माला कुमार और मनीषा चौधरी ने और ये प्यारे प्यारे चित्र बनाए हैं प्रिया कुरियन ने। तो चलिए अपनी कहानी को शुरू करते हैं। ये प्रथम बुक्स की कहानी है। सोनू, मोनू और रीना खेलने निकले। उन्हें दिखी एक छोटी सी बिल्ली। वह एक बड़े से चूहे पर घात लगा रही थी। अरे अरे, देखो तो, सोनू चिल्लाया। रीता ने देखा कि एक नन्ही चींटी भी बड़े से चूहे की तरफ भागी जा रही थी। अचानक एक बहुत बड़ी सी छाया सब पर पड़ी। एक बहुत बड़ी सी चील मुंडेर पर उतरी। लंबी सी गली में एक नन्ही चींटी, छोटी सी बिल्ली, बड़ा सा चूहा और एक बहुत बड़ी चील। तीनों चतुर बच्चे अब क्या करेंगे? उन्होंने छोटे छोटे हाथों से ताली बजाई। चील ने बड़े बड़े पर फैलाए और उड़ गई। रीना ने नन्ही चींटी को एक पत्ते पर चढ़ाकर मुंडेर पर छोड़ दिया। वहां उसे एक चीनी का दाना मिला, जिसे वह झट पीठ पर लादकर घर की तरफ भागी। मोटे चूहे ने पास पड़ा पकोड़ा उठाया और नाली में वापस घुस गया। नन्ही बिल्ली बोली म्याऊं और अपना पंजा चाटने लगी। मोनू कटोरी में उसके लिए थोड़ा दूध ले आया। तीनों बच्चे उसके साथ खूब खेले। दूर पेड़ पर बैठी चील ने आंखें झपकाई और उड़ गई। तो बच्चों, आपको ये कहानी कैसी लगी? अगर आपको कहानी अच्छी लगी तो इस कहानी को अपने शब्दों में अपने साथियों को सुनाओ। जल्द ही एक नई कहानी में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।